हाय एवरीवन, मैं मानी, स्वागत है आपका टेस्टी टेबल में। और आज हम अपने किचन में बनाएँगे masaledaar chatpate bharwa baigan। इस ये भरवा बैंगन जितने स्वादिष्ट दिख रहे हैं उतने ही स्वादिष्ट बन के रेडी होते हैं। तो चलते हैं रेसिपी की तरफ बिना कुछ देरी किए। पहले मैंने 250 ग्राम बैंगन ले लिए हैं और इसको अच्छे से धो लिया है। इसको बीच में से ऐसे कट कर लेना है और ऐसे ही मैंने सारे बैंगन को कट कर लिया है। अब staffing का मसाला रेडी कर रही हूँ। तो दो चम्मच खड़े धनिया लेना है, साबुत धनिया लेना है, पंद्रह से बीस लहसुन लेने हैं, एक टमाटर लेना है, पाँच से छः लाल मिर्च लेनी है सूखी वाली और दो प्याज लेने हैं स्लाइस में कटे हुए। अभी दो से तीन चम्मच मैंने ऑयल डालना है। इसको ज़्यादा फ्राई करने के लिए ऑयल की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब सारे मसाले हम डाल देंगे। पहले धनिया डालेंगे और जितने भी मसाले मैंने आपको बताए थे, मिर्च, लहसुन और प्याज, इसको फ्राई करने देंगे। इसको ऐसे तल लेंगे, पिंकिश फ्राई कर लेंगे। अब थोड़ा सा मैंने नमक डाल दिया है ताकि जल्दी से फ्राई हो जाए। इस तरह से फ्राई कर लेंगे, थोड़ा सा पिंक पिंक। इस मसाले को ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो थोड़ा फ्राई करेंगे। अब ये मैंने तीन चम्मच मूंगफली के दाने डाल दिए हैं और इसको भी तलने देंगे। आप चाहे तो भून के भी ले सकते हैं, लेकिन इस मसाले में ये जो मूंगफली के दाने हैं अच्छे से फ्राई हो जाते हैं, तो भूनने की पहले ज़रूरत नहीं पड़ती है। और ये टमाटर हमने डाल दिया है। अब इस टमाटर को नरम होने तक हमने इस मसाले को पकाना है और थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे अब कलर के लिए। अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस तरह से मिक्स कर देना अच्छे से और इसको अब अच्छे से पकने देंगे। थोड़ा सा ढक के पका देंगे, जल्दी पक जाएगा और टमाटर हमारे नरम हो जाएँगे। तो मसाला हमारा रेडी हो गया है। इसको ठंडा होकर के ग्राइंड करना है इस मसाले को। थोड़ा सा ठंडा होने देंगे और इस मसाले को फिर ग्राइंड कर देंगे मिक्सर में। अब मैं जार में डाल दे रही हूँ मसाला। ये देखिए, इस तरह से जार में डाल करके मैं इसे ग्राइंड करने के लिए ले जा रही हूँ। थोड़ा ये गर्म है तो इसको ठंडा ज़रूर होने दीजिए, आप गर्म ग्राइंड ना करें। तो हमारा मसाला ग्राइंड हो गया है। इसमें बिल्कुल भी पानी ऐड करके पीसना नहीं है, ग्राइंड नहीं करना। अब इस तरह से हमें इसे फिल कर लेना है, भर लेना है। चाहे तो हाथ की सहायता से कर लीजिए, चाहे तो चम्मच की सहायता से। मसाला अगर गर्म हो तो चम्मच की सहायता से कर लीजिए। ये देखिए, इस तरह से पूरा फिल कर देना है, भर लेना है मसाले को। ये देखिए, मसाला थोड़ा गर्म है तो आप इस तरह से गरम मसाला ना भरें। मुझे थोड़ा खाना बनाने की आदत है तो ये मेरा पूरा जो baigan है भर गए हैं। अब इसको हमने फ्राई करना है। इसी कढ़ाई में हम फ्राई कर लेंगे। दो कड़छी हमने ऑयल डाला है और इस baigan को सबको फ्राई कर लेंगे हम। ये देखिए, इस तरह से फ्राई कर लेंगे। अब हमारे जो मसालेदार baigan बनेंगे उसका मसाला रेडी करना है। तो उसके लिए मैंने एक फ्राई पैन लिया, इसको गर्म होने दिया। इसमें एक कड़छी हमने ऑयल डाल डाल दिया है। आधी चम्मच जीरा डालना है हमने ऑयल गर्म होते ही। ये आधी चम्मच मैंने जीरा डाल दिया है। हींग डालनी है, इस हींग डाल दिया है मैंने स्वाद अनुसार। और ये एक प्याज डाल दिया चॉप किया हुआ बारीक। और इसको अच्छे से फ्राई होने देंगे, थोड़ा सा लाल हो जाने देंगे हमारे प्याज को। ये देखिए, थोड़ा सा फ्राई हो, ये हमारा फ्राई हो गया है। अब एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देना है। तो इसको दो से तीन मिनट पकाना है हमने, ज़्यादा इसको रोस्ट नहीं करना है, भूनना नहीं है। दो से तीन मिनट ही फ्राई करेंगे। अब कुछ सब सूखे मसाले डाल देने हैं। तो आधी चम्मच हल्दी डाल दी है मैंने, एक चम्मच घर की पिसी हुई मिर्ची, एक चम्मच मैंने Kashmiri red chilli powder डाला है, आधी चम्मच garam masala डाला है। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे हम और स्वाद अनुसार नमक डाल देना है। नमक थोड़ा ध्यान से डालिए क्योंकि पहले भी डाल रखा है। ये दो टमाटर मैंने दो टमाटर की puree डाल दी है और इसको तेल छोड़ने तक पका लेना है। ये देखिए, इस तरह से चला चला के तेल छोड़ने तक पका लेना है। अभी मैंने कोतमीर कट करके रखा था हरा धनिया, अब इसको इसमें अच्छे से मिक्स करके पका लेंगे इसे भी। तो ये हमारा स्टफ, ये मसाला रेडी हो गया है baigan में डालने के लिए। ये देखिए, तो अब इस baigan में हम ये मसाला डाल देंगे। चाहे तो इसे ऐसे भी बना सकते हैं, ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन मुझे थोड़ा मसालेदार चाहिए तो मैं ये मसाला रेडी किया है मैंने। ये देखिए, तो ये मसाला अब इसमें मिक्स कर देंगे। आपको जैसी भी gravy डाल बनानी है तो उसमें थोड़ा सा पानी आप ऐड कर सकते हैं। ये देखिए, मुझे ऐसे ही सफिशिएंट लग रहा है, इसमें ग्रेवी बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है तो मैं पानी नहीं ऐड कर रही हूँ, इतना काफ़ी है। और इसे ऐसे ही पकने देंगे, तलने देंगे हम, ताकि मसाला अच्छे से बैंगन ऑब्ज़र्व कर ले। ये देखिए, इसे थोड़ा चला देंगे मसाले को हम, इस तरह से। थोड़ा ध्यान से चलाइए, हमारे बैंगन टूटे ना, क्योंकि हमने स्टफ़ कर रखा है उससे, और ढक के पकने देंगे इसे, ताकि नरम हो जाए। अब एक बारी चेक कर लेते हैं हमारे बैंगन पके हैं नहीं पके हैं, तो इसे दबा करके थोड़ा सा चेक कर लेती हूँ मैं। तो अभी हमारे बैंगन पके नहीं हैं, हमें फिर से ढक के पकाना है इसे। ये देखिए, अभी एक बार फिर से मैं चेक कर लेती हूँ कितने स्वादिष्ट दिख रहे हैं, एकदम ग्रेवी का कलर भी कितना अच्छा आया है। ये देखिए, अभी एक बार चेक कर ले रही हूँ तो हमारा बैंगन अच्छे से पक गया है, मसा मतलब रेडी होगी सब्ज़ी हमारी बन के। मसाला भी अच्छे से भून गया है, तो सब्ज़ी बन के रेडी होगी। गैस मैंने बंद कर दी है। तो गाइस, आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। Thank you, bye bye. Enjoy करें पराठे के साथ, चावल के साथ। Bye bye.